क्या JTC डेट बढ़ सकती है? पता नहीं, कुछ नहीं होगा, डोंट वरी. हाँ, अब कंफर्म है कि डेट बढ़ेगी, बढ़ जाए तो सही रहेगा क्योंकि इतनी बीमारी चल रही है। JTC बढ़ सकती है भाइयों। आ, जी वीडियो बनाओ कि कब क्या होगा। आ, आ, मैम क्या कर्फ्यू की वजह से फ़र्क पड़ेगा? तो फ्रेंड्स, ऐसे आपके बहुत सारे कमेंट्स ग्रुप में देखने को मिल रहा है कि क्या JTC डेट बढ़ेगी और ऐसा कमेंट्स क्यों आ रहा है, हम आपको इस वीडियो में यही बताने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को सिंपली स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं जो मेन टॉपिक है हमारा कि JTC डेट बढ़ने के चांसेस हैं कि नहीं है। देखिए, सबसे पहले आप कोई भी इंफॉर्मेशन पूरी जानने से पहले आप परेशान होने लगते हो। जैसे कि आप सभी को पता है, तो फ्रेंड जैसे आप सभी को पता है कि यूपी में 17 मई जो कोरोना कर्फ्यू रखा गया था, अब उसका डेट और भी इंक्रीज कर दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि अब ये कर्फ्यू 24 मई तक रहेगा और कोई भी इसमें नए गाइडलाइंस ऐड अभी तक नहीं किए गए हैं। जो पुराना कर्फ्यू था, जो भी गाइडलाइंस थी, अभी उसी के अकॉर्डिंग ये डेट बढ़ाया गया है। आगे कोई भी इंफॉर्मेशन आता है तो आप सभी को दिया जाएगा। अब बात यहाँ ये आ जाती है कि क्या डेट बढ़ सकती है। 31 मई से आपकी JTC है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का आज कहना था कि आज 15 मई हो गया और अभी तक हमारा JTC लिस्ट नहीं आया है। तो फ्रेंड्स, अभी आपके 15 दिन बाकी है और हमने आपको फर्स्ट बैच के अकॉर्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दिया भी था, अगर आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे, यानी कि एक वीक पहले आपको आपकी JTC लिस्ट मिल जाएगी। लेकिन मेन मुद्दा यहाँ ये आ जाता है डेट बढ़ने को लेकर। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम आपको बता देना चाहते हैं, जैसे कि देखिए लॉकडाउन की प्रक्रिया या फिर आप कह सकते हैं कोरोना कर्फ्यू तो लगा है, लेकिन शादी विवाह पहले की तरह अगर हम कहें ना, जो फर्स्ट बार कोरोना कर्फ्यू लगा था उस तरह से इस बार ऐसा कोई भी नए मतलब जो भी कड़वी कानून है नहीं बनाया जा रहा है। दुकानें भी खुल रही हैं, ठीक है, जो भी प्रक्रिया है लोग आ जा भी रहे हैं सावधानी बरतते हुए, ठीक है, शादियां भी हो रही हैं, तो जो भी प्रक्रियाएं हैं वो हो रही हैं। दफ्तरों में जो भी इम्पोर्टेंट काम है, विभागीय कार्य भी किए जा रहे हैं और traning यानी कि प्रशिक्षण को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई भी शासनादेश नहीं जारी की गई है कि भैया इस पर भी रोक लगाया जाए। तो सबसे पहली बात, ये कोरोना को देखते हुए ही बैच बनाया गया। हाँ, 22 अप्रैल माना आपका टला, इसलिए टला क्योंकि फर्स्ट बैच का ड्यूटी लगाया गया, उनकी पीओपी में देरी हुई, इस वजह से जो है फर्स्ट बैच कैंडिडेट की वजह से सेकेंड बैच का टला।
लेकिन इस बारी कोरोना वायरस को देखते हुए ही ये तीन बैच बनाए गए हैं। और जो आपकी JTC है, और क्योंकि आपको भी पता होना चाहिए यूपी में अगर देखा जाए तो लगभग गवर्नमेंट की तरफ से ये कहा गया है कि अट्ठासी परसेंट रिकवर हो गया है। जी हाँ फ्रेंड, जहाँ के चालीस हज़ार आते थे अब दस हज़ार आने लगे हैं। ठीक है, तो अब आप समझ सकते हैं थोड़ी और सावधानी बरती जा रही है और सही भी है एक तरह से। ठीक है, जो भी ज़रूरतें हैं उसे भी पूरा किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स बस हम यही कहेंगे, आप सभी बिल्कुल भी परेशान ना होइए कि 24 मई जो है कर्फ्यू लगा गया है। हो सकता है कि पूरा मंथ यानी कि 31 मई तक ये कोरोना कर्फ्यू रहे, क्योंकि ये धीरे-धीरे डेट एक्सटेंड किया जा रहा है ताकि मतलब लोगों को ज़्यादा दिक्कत भी ना हो और आप समझ सकते हैं। तो जो भी है यही प्रक्रिया है और आप इसको लेकर परेशान मत होइए कि डेट बढ़ेगा। जिस तरह से अभी तक Notice आए हैं और जिला आवंटित कर दिए गए हैं, कैंडिडेट लिस्ट आने बाकी है, 12 तारीख तक वेरिफिकेशन भी कंप्लीट कर लिए गए हैं। कोई भी अपडेट आगे आता है तो आप सभी को दिया जाएगा और JTC लिस्ट आपके डेट से 31 मई जो डेट रखी गई उसे एक वीक पहले आपको मिल जाएगा, बिल्कुल ऑफिशियल तरीके से। ठीक है, तो आई होप कि अब आपके कोई डाउट्स नहीं होंगे फ्रेंड्स इससे रिलेटेड। फिर भी अगर आपकी कोई राय है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा और टेलीग्राम चैनल को अभी आप ज्वाइन कर लीजिए। Suno with neetu आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे, अभी discussion group UP police all information search करेंगे तो ग्रुप मिलेगा और ये करेंगे सर्च तो आपको चैनल मिलेगा। तो दोनों आप ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए ही बेनिफिट्स होगा। इसमें आपकी JTC लिस्ट इसी में प्रोवाइड की जाएगी। सबसे पहले सबसे पहले कोई भी Notice आपको यहीं प्रोवाइड की जाती है। आगे के अपडेट के लिए बने रहें चैनल के साथ। आप अपना ख्याल रखें अच्छे से। कोई भी फ्रेंड्स परेशानी है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स कमेंट्स कर पूछ सकते हैं। धन्यवाद। Thanks for watching, take care.